चलिए आज बनाते हैं सर्दियों में खाए जाने वाले मज़ेदार से स्टफिंग वाले पराठे जो जिसमें methi हम बनाएँगे, methi, आलू और लहसुन सब मिक्स करके बहुत टेस्टी, बहुत मज़ेदार से टेस्टी से पराठे बना के तैयार करेंगे। इसे आप सुबह ब्रेकफास्ट में बनाइए, लंच में बनाइए या ब्रंच में बनाइए या डिनर में खाइए, बहुत टेस्टी लगते हैं। इन पराठों के साथ ना किसी सब्जी ना किसी रायते की ज़रूरत है। इन्हें आप चटनी और अचार के साथ ही इंजॉय करेंगे ना तो बचपन की याद दिला देंगे आम के अचार और गर्मा गर्म पराठे। और इतने क्रिस्पी करारे पराठे बनाने की टिप और ट्रिक आपके साथ शेयर करूँगी ना कि आप बस अचार पराठे ही खा के एकदम मस्त हो जाएंगे। तो आइए देखते हैं।
Hello everyone, welcome to Roopali's kitchen cooking and baking. और मैं हूँ रूपाली और मेरे साथ मिलकर बनाते हैं ये मज़ेदार सी रेसिपी को। बट उससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि टाइम पे सारे नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए देखते हैं आज की रेसिपी कैसे बनाते हैं।
चलिए तो सबसे पहले dough लगा लेते हैं। और dough लगाने के लिए हमने लिया है यहाँ पे गेहूं का आटा, दो कटोरी करीब गेहूं का आटा है। इसमें मैं डालू डाल रही हूँ एक स्पून अजवाइन। हाथों से इस तरीके से क्रश करके डालेंगे तो बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा अजवाइन का। साथ में यहाँ पर मैं डाल रही हूँ ज्वार का आटा। और आपके पास मल्टीग्रेन आप बना सकते हैं इन पराठों को, तो आपके पास घर में जो भी आटा अवेलेबल हो गेहूं के आटे के अलावा वो सब इसमें डालिए तो टेस्ट बहुत अच्छा आ जाएगा। ये है चना, काले चना जो होते हैं, मैंने उसे पिसा कर इस तरीके से आटा बना के रख लेती हूँ मैं। और इसे मैं सारे पूड़ी पराठे या रोटी में बनाती हूँ तो आटे में मिक्स करती हूँ दो से तीन चम्मच। इससे ना टेस्ट के साथ साथ सेहत के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है ये। एक स्पून नमक डाल लिया है। और ये methi है, methi को मैंने धोकर सुखाकर बारीक काट कर इस तरीके से एयर टाइट डिब्बे में बंद करके फ्रिज में रख लेती हूँ। और जब भी मुझे ज़रूरत होती है तो फटाफट से रेसिपी बनाने के लिए methi मेरी तैयार होती है। तो इस तरीके से आप भी छोटे-छोटे टिप को फॉलो करिए तो रेसिपी के साथ साथ आपको बहुत सारे टिप और ट्रिक मिलते हैं डेली लाइफ के, जो काफ़ी यूज़फुल होते हैं और काम आसान कर देते हैं। तो रेसिपी को देखने के साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। तो अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हमें अच्छा सा सॉफ्ट सा dough लगाना है। तो यहाँ पर टिप देना चाहूँगी कि जब भी आप कोई भी स्टफिंग वाले पराठे बनाते हैं तो उसका जो dough लगाते हैं तो dough कोशिश करिए सॉफ्ट से सॉफ्ट रहे dough आपका। जितना सॉफ्ट dough आपका रहेगा पराठे उतने ही ज़्यादा अच्छे से स्टफिंग करने में इजी रहेंगे, बेलने में इजी रहेंगे और बनाने में बहुत अच्छे बनेंगे वो। अब यहाँ पे स्टफिंग तैयार करने के लिए मैंने लिए हैं चार बॉइल्ड किए हुए आलू हैं। आलू को हमने पहले हम ये ग्रेटर में थोड़ा सा ऑयल स्प्रेड कर लेते हैं, ऑयल से ग्रीस कर लेंगे ताकि आलू हमारे उसमें चिपके ना। और आलू को हमने घिस के तैयार कर लिया। ये देखिए अब इसमें हम डाल रहे हैं धनिया पत्ती। तो जितना आपके अकॉर्डिंग, श्रद्धा के अकॉर्डिंग धनिया पत्ती आप ऐड कर लीजिए, हरी मिर्च ऐड कर लीजिए, टेस्ट और जितना आपको पसंद है तीखा। अब यहाँ पर ये है लहसुन, ग्रीन लहसुन मार्केट में ईज़िली मिल जाता है। ये बिल्कुल ग्रीन ऑनियन जो मिलती है, स्प्रिंग ऑनियन, उसकी तरह होता है और ये बहुत स्वाद और सेहत से भरपूर होता है। और थोड़ा सा लहसुन आप डालेंगे ना तो स्वाद इतना अमेजिंग आएगा। तो इसका वाइट पार्ट मैंने छोटा-छोटा बारीक-बारीक कट करके डाल लिया है और इसका ग्रीन पार्ट भी हम बारीक-बारीक कट करके डाल लेंगे। तो बिलीव मी, एक बार इसको डाल के देखिएगा, आपको टेस्ट खुद ही समझ में आएगा। बहुत डिफरेंट, बहुत अमेजिंग का टेस्ट आता है। ये नहीं हो तब आप नॉर्मल लहसुन डाल सकते हैं। एक स्पून मैंने डाला है वाइट नमक, आधा स्पून मैंने डाला है काला नमक, आधा स्पून जीरा पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर, साथ में डाला है आधा स्पून लाल मिर्च पाउडर और इसके साथ ही हमने डाला है आधा स्पून अमचूर पाउडर, एक स्पून धनिया पाउडर और थोड़ा सा जीरा, वन फोर्थ स्पून के करीब जीरा डाला है, साबुत जीरा। और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर आप चाहें तो नींबू का रस डाल सकते हैं, मैंने अमचूर डाला है इसलिए नींबू का रस स्किप कर दिया है, आप चाहें तो डाल सकते हैं, स्वाद बहुत अमेजिंग आएगा। और अदरक को भी ग्रेट करके डाल सकते हैं। तो जितना स्टफिंग में जो जो आप डालना चाहते हैं वो वो आप डाल सकते हैं। तो स्टफिंग बनके तैयार हो गई है। अब यहाँ पर हमने आटा सेट होने के लिए रख दिया था। तो देखिए आटा हमारा कितना बढ़िया सेट हो चुका है। फटाफट से हमने छोटे-छोटे गोले तैयार कर लिए आटे के इस तरीके से, और इसे हमें हाथों से प्रेस करते हुए बड़ा करना है। तो ये बिल्कुल दादी नानी वाला तरीका है और इससे पराठे ना हमेशा बहुत अच्छे बनते हैं। तो इस तरीके से बड़ा करने के बाद एक गोला लीजिए स्टफिंग का और बीच में रख के चारों ओर से इसे पैक करना है इस तरीके से। ये थोड़ा सा बिगनर्स जो होते हैं उनको बनाना टफ होता है, बट आप बार-बार वीडियो देखेंगे ना तो आपको बनाने में बहुत आसानी होगी और देखते ही बना देखते ही देखते आप बनाना सीख जाएंगे। तो अगर ये प्रोसेस आपको कठिन लगती है तो आप बार-बार देखिए और ट्राई करिए, बहुत इजी। देखिए हाथों से चारों ओर से ऐसे प्रेस करना है आपको किनारे से। इसे स्टफिंग जो होती है ना एक सी सारी पराठे में स्प्रेड हो जाती है और पराठे बिल्कुल भी फटते नहीं हैं। तो देखिए मैंने इतना बड़ा इसे कर लिया है। अब हम फटाफट से बेलन से, हल्के हाथ से बेलन से इसे बेल लेंगे। तो जितना बड़ा साइज़ आप पराठे का रखना चाहते हैं उतना बड़ा आप बेल लीजिए। मेरी हैबिट हो गई है तो मैं काफ़ी बड़े पराठे बनाती हूँ और काफ़ी अच्छी स्टफिंग डाल के बनाती हूँ मैं। ये देखिए फिर से मैंने एक लोई ली है, बड़ा किया और काफ़ी बड़े साइज़ की स्टफिंग का गोला मैंने बीच में रख के हाथों से चारों ओर से सील पैक करके ऊपर से मैंने इसका एक्स्ट्रा पार्ट हटा दिया है और हल्के हाथों से रोल करना है हमें इस तरीके से। और अब हम सूखा आटा इसमें डस्ट करेंगे और हल्का सा इसे इस तरीके से हाथों से प्रेस कर लीजिए। आप चाहें तो पटे के ऊपर रख के इस तरीके से हाथों से दबाकर प्रेस कर लीजिए अगर आपको नहीं आता है तो।
और जब ये थोड़ा बड़ा हो जाए तब दो तीन बेलन मार के आप इसे बड़ा कर लीजिए। अब यहाँ पर मैंने तवे में अच्छे से ऑयल गरम किया है और ये मैं बना रही हूँ दिल्ली में पराठे वाली गली में जो पराठे मिलते हैं ना एकदम फ्राई किए हुए, तो ये हम सेमी फ्राई करके बना रहे हैं। तो मैंने तवे में तेल भर लिया है और उसके ऊपर paratha डाल दिया है गर्म हो जाने के बाद। और ये हल्का सा जब एक तरफ से सीख जाएगा, अच्छा सा क्रिस्प हो जाएगा, तब हम इसे पलट देंगे। तो ये देखिए, तो ये वाला जो तरीका होता है इससे पराठे बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं और काफ़ी देर तक क्रिस्पी लगते हैं खाने में। तो जो लोग गरम-गरम पराठे क्रिस्पी क्रिस्पी खाना पसंद करते हैं वो इस तरीके से बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। एक तरफ से सीख गया है, अब दूसरी तरफ से भी मैंने ऑयल स्प्रेड कर लिया है अच्छा खासा और दोनों तरफ से हम पराठों को उलट पलट कर अच्छा सा क्रिस्प होने तक सेक लेंगे। तो किनारे आप देख सकते हैं, चारों किनारे कितनी क्रिस्पी बन के दिख रही है ना, और ये पीली में बहुत मज़ेदार लगते हैं खाने में। तो सर्दियों में इस तरीके से गर्मा गर्म पराठे बनाइए मज़ेदार से methi, आलू और लहसुन के, और इन्जॉय करिए। यहाँ पर स्टफिंग में आप एक बारीक प्याज भी काट के डाल सकते हैं या कुछ सब्जियाँ भी डाल सकते हैं। तो देखिए paratha हमारा मज़ेदार सा सीख चुका है। अब मैं दूसरा तरीका बताती हूँ जो हम नॉर्मल तरीके से कम तेल में बनाते हैं। तो जिन लोगों को ज़्यादा तेल खाना पसंद नहीं है वो इस तरीके से बना सकते हैं। paratha एक तरफ से सीख जाए तो पलट लीजिए, फिर हल्का सा दो तीन ड्रॉप ऑयल को स्प्रेड करना है पराठे के ऊपर हमें इस तरीके से, और जब ये स्प्रेड हो जाए तो हम इसे पलट देंगे। और पलटने के बाद हमें दूसरी तरीके दूसरी तरफ से भी इसे अच्छे से सेकना है और उसके ऊपर दो तीन चम्मच, दो तीन ड्रॉप ऑयल हमें फिर से स्प्रेड करके चारों ओर फैला लेना है और पराठे को दबा दबा कर हम सेकेंगे। तो पराठे को आप जितना प्रेस करते हुए सेकेंगे पराठे उतने ही क्रिस्पी बन के तैयार होते हैं। ये देखिए, तो ये हमारा बेसिक ट्रेडिशनल तरीका है। तो दोनों तरीके मैंने आपको बताए हैं, आपको जो भी तरीका पसंद आता है आप उस तरीके से पराठे बना सकते हैं। बट ये पराठे खाने में बहुत इजी लगते हैं। तो आपको जब सर्दियों में खाना बनाने का मन ना करे तो इस तरीके से पराठे बनाइए, ये काफ़ी काम आपका आसान कर देगा। तो चलिए फटाफट से सर्व कर लेते हैं। और आज मैं इसे सर्व कर रही हूँ एकदम मज़ेदार सी चटपटी सी चटनी के साथ। ये देखिए पराठे कितने मज़ेदार दिख रहे हैं ना, मैं आपको तोड़कर भी दिखाती हूँ और पास से दिखाती हूँ कि ये पराठे बहुत क्रिस्पी हैं। वाकई में आप खाएंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा, इतने मज़ेदार से पराठे खा करना दिल खुश हो जाएगा। अब तोड़ के दिखाती हूँ मैं आपको कि इसके अंदर की स्टफिंग देखिए कितने अच्छे से चारों तरफ स्प्रेड हुई है। ये देखिए आप, और देख के ही लग रहा है ना कि बहुत मज़ेदार से पराठे हैं ये। तो इसे आम के अचार के साथ खाइए, चटनी के साथ खाइए या सूखे खाइए, ये बहुत टेस्टी लगते हैं। बच्चों को तो बहुत पसंद आते हैं। तो सर्दियों में बच्चों को लंच में बना के दीजिए, सेहत और स्वाद दोनों से भरपूर है। और अचार के साथ खाने में तो ये बचपन की याद दिला देते हैं कि बचपन में गर्मा गर्म पराठे और अचार जब हम खाया करते थे ना, तो उसकी तो बात ही कुछ और है। तो बहुत फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।